नमस्कार आप देखरें एंडिया न्यूज पंजाब, हिमाचल और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान हुसेन शुरुआत करेंगे 50 आयम खबरें फटा-फट अंदाज में सुर्जीत ठाकु ने काये कि चमबा में मेडिकल कॉलेज में मरीजों की इलाज की सुविधा नहीं मिलती है मेडिकल कॉलेज मात्री रेफर अस्पताल बन गया है जहां आने वाले मरीजों को शिंबला या तांडा रेफर कर दिया जाता है मेडिकल कॉलेज में अल्ट्रासाउंड मशीन तो है लेकिन गर्बती महिलाओं को दो-दो महीने बाद की डेट दी जा रही है जो दुर्भागे को है महिलाओं को टांडर रेफर किया जाता है और गर्बती महिलाओं खस्ताहाल सडकों में सफर करती हैं तो कितनी परिशानी होती होगे मेडिकल कॉलेज में ना तो अल्ट्रासाउंड होता है और ना ही किसी भी प्रकार के टेस्ट होते हैं सुर्जी ठाकू निकाए कि अगामे विदान सबाचुनाव में एक मोका आम आदमी पाटी को दें ताकि दिल्ली मोडल पर चमबा के लोगों को बहतर स्वास्ते सेमाई मिल सकी हिमाचर प्रदेश के विश्मिका शक्तिपी श्री ना देवी में शर्दी नवरात्री के तीसरे दिन सुभा सुभश रधालों ने काफी संख्या में माता के दर्शन कियो और मा का आशुब आशिरवाद प्राप्त किया है पंजाब हिमाचर हर्या अदिली और अने प्रदेशों से श्रधालों के पहुँशने का करम जारी इसके साथ त्री श्रधालों को लाइन में माता के दर्शन करवाई जा रही है हिमाचर के जिलाकुलू के डिर्वन खंड के ब्रोथ हानिंग की तहत गुसाई एडिट के पास मारूती कार सतलूज नदी में आन इंतरित होकर जागिरी चालके पहचान राजकुमार जिलाकुलू के निवासी के रूप में हुई है लेकिन अभी तक कार का कुछ नहीं पता चल पाया है फुलिस से मिली जानकारी के मताविक ब्रो से निर्मन को जार ही थी जैसे ही गाड़ी ब्रो के गोसाई एडिट के पास महुची तो गाड़ी सरक से निच्चिस सतलूज में जा गरी गुरुमंत्री मेजर विजय सिंग मनकोटिया द्वारा कॉंग्रेस के सीनियर लीडर्स पर लगाए गए अरोपर के चलते कॉंग्रेस ओबीसी प्रकोस्ट वा धरमशाला यूथ कॉंग्रेस ने मनकोटिया पर पलटवार किया है अबिसी कॉंग्रेस जिला दक्ष वरेंदर चोधरी धरमशाला यूथ कॉंग्रेस अध्यक्ष अश्वी नीरवाणा यूथ इंटरक जिला दक्ष शुबं सूधनी संइफ प्रेस वारता में काये कि मनकोटिया ने सीनियर लीडर्स पर बे बुनिया दरोप लगाने बंद न प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी के पाच अक्टूबर के बिलासपूर दोरी को लेकर बिलासपूर नगर के लुहनू मैदान में जन्सभा का यूजन किया जाएगा जन्सभा में एक लाक लोगो को लानी का लक्षे भाजपा ने निर्धारित किया है वही रैली को लेकर जिला भाजपा भी पूरी तरह से सक्री होगी है और इस दोरी को लेकर खादेव मापूर्ती मंत्री राजेंदर गर्ग, मुख्य मंत्री के राजनीती सलहकार, फिलोग जमवाल और विधायक जे आर कठूआल आधी ने परीधी ग्रह में पत्तरकार बार इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि उनकी और से लगतार सुजाब दिया जा रहे हैं कि गगर एरपोर्ट को फ्लाइंग स्कूल में तबदील करके वोड कुवालू में सैक्रो एकर बंजर जमीन पर एरपोर्ट बनाया जाए वाना तो किसी का कारोबार उजड़ेगा और नहीं किसी की रिहायश को नुकसान होगा और जनता को कि उसका लाब मिलेगा दसोरा माजुरा खड में भही सुरक्षा कर्मी का शब तीसरी दिन बद्ली बेरियर के पुल के नीचे से फसा हुआ मिला है शब फानी के तेस बहाव में करीब 8 किलोमेटर दूर पहुच गया था जो कि बड़ी ही मशक्कत के बाद NDRF की यूनिट नालागरवा पुलिस ने हाइडरा की मदद से बाहर निकाला और NDRF यूनिट के दो दिन से चल रहे सर्च ओपरिशुन के बाद शब को बरामत किया गया है केंद्री मंत्री अनुराक सिंग ठाको ने सलोनी में आयजित कारिकरम में बटसर कथा भोरंज विधान सब अक्षेतर के लिए साड़े सतरा करोड के उधाटन एवं शीला नियासकर जनता को समर्पिकियों केंद्री मंत्री ने सलोनी में साथ करोड अठासी लाग से निर्मित होने वाले तेतिस के के विए सबस्टीशन दांदडू के लिए आठ करोड और एक्ट्या 81 लाग से निर्मित वाले सब्स्टेशन को निर्मित होने वाले पंचायत पर भूकर काशिल अन्यास किया है इस अफसर पर भोरंच विधान सबाक्षेतरती विधायक कमलेश कुमारी जीला भाजपा धक्ष बलदेव शर्मा पुर विधायक भोरंच डॉक्टर अनेल भीमान आदी भाजपानेता भी मौजूद रही है मंडी जीला के चंडिगर मनाली नैशनल हाईवे किस पर अपंडोहों में इतरित्ते आई आई आर्बियन बटालियन के गेट किस में बड़ा हादसा हुआ है हादसे में नैनोकार में सवार एक व्यक्ती घंबी रूप से घायर हो गया जिसे इस्थानी लोगों वाँ SDRF के इस जमानों के मदश से जोनल अस्पताल मंडी पहुचाए गए जहां उसका उप्चा जारी हो जानकारी के अनुसार नैनोकार कुलू से सुंगर नगर की तरफ आ रही थी जिसके बाद नैनोकार अन यंतर खोकर एक ट्रक से जाट क्राई जिसकारण नैनोकार के परखचे उड़ गए केंद्रे विश्विधाले हिमाचल प्रदेश द्वारा विश्व प्रेटन दीवस के उपलक्षे पर विश्विधाले परीसर में भवे कारिकरम का आईजन किया गया जिसका आशुभारम विश्विधाले के कुलपती प्रोफेसर सत्प्रकाश बंसल द्वारा किया गया और इन प्रदर्शनियों के माध्यम से लगू उद्मियों द्वारा हिमाचल प्रदेश की कला एवन संस्क्रिती को दिखाने का प्रयास किया गया इसी के साख है विश्विधाले में स्टेक होल्डर वर्क्शोप का भी आईजन किया गया जिसमें लगबग 19 स्टेक होल्डर्स में भाग लिया वाहिमाचल में प्रटन को ओर अधीक बढ़ाने के विश्वे में चर्चा की देश हमाचल प्रदेश राजसव अधिकारी मास्तंग ने शांतिफुन धंक से अपना विरोध प्रदर्शन जारी करते हुए केंडल जलाकर अपना कारी किया है निमालश्र प्रदेश राजसव अधिकारी मासंग के प्रदेश अध्यक्ष जे गोपाल शर्मा ने श्री नानदेवी में पत्तरकारों से बाचित करते हुए का है कि सरकार के अडियल रवई के चलते उन्होंने अपना रोज प्रदेशन जारी गखा है अध्यक्ष जे गोपाल शर्मा ने कहा है कि वह गांदीवादी तरीके से अपनी मांगे सरकार के प्रदिजाही कर रहे हैं उन्होंने कि प्रदेश सरकार ने उनकी मांगों की तरफ कोई भी ध्यान नहीं दिया ना ही उन्हें मिलने के लिए भी तक गुलाया है वनमंत्री राकेश पठानिया ने पुर्विधायक जे महाजन और रनबील सिंग निका पर तीखा जुबानी हमला बोलते हैं उन्हें आडे हातों लिया है उन्होंने जे महाजन के बायो डाटा दो नोक्री लो और आइडिया दसला का भ्यान को हासे पर बताया है उन्होंने काया कि उक परिवार सालों तक सत्ता में रहा लेकिन सत्ता के दुरान होने बेरोजगारी जैसी समस्त्याओं पर काम नहीं किया और आज जब वो इपक्ष में है तो जन्ता को बरगलानी का प्रयास कर रही है इसके साथ ही पठानिया ने काया है कि वे दिन में ऐसे सपने दिखा रही है जो कभी पूरे नहीं किये जा सकती नोंने काया कि जहां यह लोग बायो टाटा मांग रही है वहीं प्रदेश सरकार बल्ग ड्रग्स पार्क पोजेक्ट लेकर आ रही है जहां हजारों युवाओं को रोजगार मिलेगा जिला सिर्मोर में लंपी वाइरस रोग की चपेट में आने की बाद करीब 800 पशों ने दम तोड़ा है जब की वर्तमान में वाइरस पांच हजार से ज्यादा पशों इस रोग की चपेट में तो उधर जिला प्रशाशन लंपी वाइरस रोग पर नियंतरण पाने के लिए कारी कर रही है वीडिया को जान करी देते हुए DCR के गोतम ने बटाए कि जिला में करीब 15,000 पशों वाइरस की चपेट में आए हैं जिन में से 7,000 पशों ठीक हो चुके हैं जब के वर्तमान में 5,000 पशों वाइरस की चपेट में हैं पहले जहां प्रति दिन 500 मामले सामने आते थी तो वहीं अब यह संखिया घटकर 300 रह गई है इसी दोरान उनोंने जिला प्रशाचन द्वारा पंच्वायत प्रति नीधियों से भी इस मामले में सहीयों करने के अपेल की है देश की बड़ी भूमी के जल विद्यूत परियूजना 1500 मेगावाट की नाप था नातपा जाकडी मुख्याले की चिकित साले में रगदान शिविक आयुजन किया गया जिसमें SJBN के करमचारियों के लावा सेना केंद्रे और द्योगे के सुरक्षाबल, मादूरों और स्थानी लोगों ने हिस्सा लिया है प्रदेश सरकार द्वारा सराजवदान सा बक्षेप्र के हजारों लोगों को एक बड़ी सुविधा उपलब्त करवा दी करी है नैशनल हाईवे 21 चंडिगर मनाली परस्तित हंडोली से सराजवशेतर के खोला नाला के लिए बनाए गए हंडोली पुल को CM जर्म ठाकु द्वारा जंता को समर्पीत कर दिया गया है बतादे कि जिला मंडी के हडोगी खोला नाला के बीच ब्यास नदी पर निर्मित केबल अधारिक स्पेन ब्रेज सराजवशेतर के लिए लाइफ लाइन की तोर पर त्यार करेगा अडोगी खोला नाला पुल पर एक तरफ स्टे केबल लगी है यानि एक पुल ब्यास नदी पर हवा में होगा जो प्रेटकों को भी दुभाएगा प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री डॉक्टर रामलाल मारकंडे ने दो देवसे स्पीती दोरेक के दुरान लोगों की जन समस्याएं सुनी है इस दुरान उन्होंने की गाउं में एक दशमल पुचास क्रोटी धनवाशी से निर्मित सम्मिलन एवम प्रतिक्षाले कक्ष का उद्खाटन कर जनता को समर्पित किया है इस भवन के बनने से चार पंचायतों को लाब होगा इसके साथ की 20 लाग रुपे की राशी से निर्मित काजा टेक्सी उपरेटर यूनियन के कार्याले भवन का उद्खाटन किया है काजा में और द्योगे गल विशेश कारिक्रम में मुख्यमंत्री ग्रहिनी सुविधा यूजना के तैट इतके सलाभार्तियों को गैस कनेक्शन दिया गया और प्रदेश सरकार की यह यूजना गाम वासियों के लिए बर्दान साबित रहे है विश्व का विश्विक्यात्स चक्ति में श्रीनाना देवी में प्रदेश के राज्यपाल, राजेंदर, विश्वनात, और लेकर नी माता की पूजा अल्चना की और माता का शुबाशिरवात प्राप्त किया है राजेपाल, राजेंदर, विशुनात और लेकर के आगमन को लेकर मंदिर न्यास के दुआरा जिला प्रशाशन के दुआरा पुक्ता बंदोवस की गई थी जिला देश विलासपूर, पंकश राई एवं जिला पुलिस अदिक्षक एस सार राणा भी इस मौके पर मौझूद रही और मंदिर न्यास की तरफ से राजेपाल, राजेंदर, विशुनात और लेकर को माता की चुनरी, फोटो और पसाद भीट किया गया है विलाल के लिए विसे तना ही, तमाम कवरों के लिए देखते ही, इन्डिया न्यूस पंजाब है माचिन, नमस्कार